नमस्कार दोस्तों, mp online CSC training के इस चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि एमपी ऑनलाइन और सीएससी की शॉप में कौन-कौन सी डिवाइस का प्रयोग किया जाता है, आपको कौन सी डिवाइस लेनी चाहिए, क्या कॉन्फ़िगरेशन होता है उन डिवाइसेस का, चाहे कंप्यूटर की बात करें या लैपटॉप की बात करें या बायोमेट्रिक की बात करें, किस कॉन्फ़िगरेशन का कौन सा वर्जन क्या लेना चाहिए उसके बारे में बात करेंगे। इसके पहले भी हमने वीडियोस के माध्यम से आपको इस चैनल पे और भी नॉलेजेबल वीडियोस प्रोवाइड किए हैं, लाइक mp online की आईडी लेने के लिए कितना टोटल खर्च होता है, सीएससी की आईडी के लिए टोटल कितना खर्च होता है, ऐसे और भी बहुत सारे वीडियोस हमने आपको इस चैनल के माध्यम से देख दिए हैं। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखा, एक बार चैनल पे विजिट कीजिए, सारे वीडियोस को देखिए ज़रूर, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आज के वीडियो में इंपॉर्टेंट डिवाइस की बात करेंगे। सबसे पहले अगर आप एमपी ऑनलाइन या सीएससी का काम स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ लगने वाली है वो है कंप्यूटर या लैपटॉप। वो इसीलिए मैं ये सवाल बहुत सारे लोगों ने अ, मेरे से पूछा था कि सर अभी मेरे पास लैपटॉप नहीं है, सिस्टम नहीं है, तो क्या मैं मोबाइल से ही काम स्टार्ट कर सकता हूँ? तो उनके लिए जवाब यही है कि नहीं, मोबाइल से काम नहीं कर सकते हैं। मोबाइल से काम इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसमें आपको लाइक फ़ोटो को आपको सेट करना पड़ेगा, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो बनानी होती है, या बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जो आपको सिस्टम या कंप्यूटर के बिना आप नहीं कर पाएंगे। तो एमपी ऑनलाइन अगर आपको वाकई में बिजनेस करना है, प्रॉपर तरीके से काम करना है, तो आपको कंप्यूटर या लैपटॉप की आवश्यकता पड़ेगी ही पड़ेगी, बिना उसके आप काम नहीं कर पाएंगे। ठीक है, अब कंप्यूटर या लैपटॉप आप लेना चाहते हैं तो मैं आपको इन दो में से प्रेफर करूंगा लैपटॉप आप लीजिए। कारण क्या है कि लैपटॉप जो है लाइट बंद होने के बाद भी आप उस पर काम कर सकते हैं, साथ ही साथ आप कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हैं और अचानक लाइट बंद होती है तो कंप्यूटर आपका बंद हो सकता है, ट्रांजैक्शन आपका अटक सकता है, पैसे अटक सकते हैं, लेकिन लैपटॉप में ये जो इशू है, जो प्रॉब्लम है वो नहीं आएगी। ठीक है, अब कॉन्फ़िगरेशन की बात कर लो, मिनिमम आई थ्री, मैक्स आप इसको आई फाइव या आई सेवन ले सकते हैं। जो प्रोसेसर है ये प्रोसेसर इसका कहलाता है। अच्छा, ये मैं आपको बता रहा हूँ क्या इसका कॉन्फ़िगरेशन, या आप जब भी शॉप में जाते हैं तो आप ये कॉन्फ़िगरेशन का रेट जो है उनसे ले सकते हैं कि भैया हमको मिनिमम I three चाहिए, आई फाइव जो है वो भी आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा चार जी बी कम से कम रैम होनी चाहिए और एक सौ, एक सौ छब्बीस जी बी की शायद वो आती है क्या, एस एस डी आती है। एस एस डी आप लगवाएं हार्ड डिस्क की जगह तो स्पीड आपके सिस्टम की अच्छी रहेगी। ठीक है, अच्छा ये जो लैपटॉप है ये आपको पंद्रह से बीस हज़ार की रेंज पे सेकेंड हैंड जो लैपटॉप होते हैं वो मार्केट में आसानी से अवेलेबल हो जाते हैं आज के समय पे सभी जगह पर। लाइक जो बड़े शहर है, जबलपुर में हम बात करें तो पंद्रह से बीस हज़ार में सेकेंड लैपटॉप अच्छी कंडीशन में आपको मिल जाते हैं, सेम कॉन्फ़िगरेशन पे मिल जाते हैं। तो अगर आप इतना इन्वेस्ट कर रहे हैं कंप्यूटर पे या लैपटॉप के लिए तो पंद्रह से बीस हज़ार के अंदर अच्छी कंडीशन में आपको बड़े साइज पे लैपटॉप मिल जाएंगे, ठीक है। एक बार आपको जाना पड़ेगा मार्केट में, दुकानों पे जाके पता करें, आपको अच्छी लैपटॉप या कंप्यूटर जो है मार्केट पे अवेलेबल हैं, आपको वहाँ से मिल सकते हैं। तो कंप्यूटर की अपेक्षा लैपटॉप अगर आप लेते हैं तो बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। इसके बाद लैपटॉप के साथ आपको लगना है क्या, कीबोर्ड और माउस आप ले लें। कीबोर्ड माउस बहुत अच्छी क्वालिटी का लीजिए। कीबोर्ड और कई लोग करते हैं कि कीबोर्ड और माउस, यार चलो कीबोर्ड ही तो है, माउस ही तो है, इसको अपन ऐसे ही ले लेते हैं। लेकिन एक बार लेना है और वायर वाला लीजिएगा। मैं आपको सजेस्ट करूंगा वायर वाला लीजिएगा, वायरलेस मत लीजिएगा। इसीलिए मत लीजिएगा वायरलेस क्योंकि आपको दिन भर उसी में काम करना है ना। mponline या CSC वालों का काम दिन भर का रहता है कि भाई आप पूरा दिन दुकान में लैपटॉप पे माउस और कीबोर्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं। आपका अगर आप बैटरी वाला यूज़ करेंगे, वायरलेस यूज़ करेंगे तो आपकी बैटरी बहुत जल्दी जल्दी ख़राब होती है, बहुत जल्दी ख़त्म होती है। माउस यहाँ वहाँ घूमने के चांसेस होते हैं, प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पाता है क्योंकि अपन जो इनका यूज़ होता है वो रफ़ यूज़ होने लगता है। इसलिए कीबोर्ड और माउस वायर वाला लेना पहला। दूसरा अच्छी क्वालिटी का लेना, ताकि आपको, क्योंकि कीबोर्ड का भी आपका बहुत उपयोग होता है, बहुत जल्दी कीज़ फट फंसने लगेंगी, तो कीज़ फंसे ना, इसलिए अच्छी कंपनी का लें। प्रो डॉट के आते हैं, टी वी एस के आते हैं, ऐसी अच्छी अच्छी कंपनी, डेल के जो आते हैं वो अच्छे रहते हैं। तो अच्छी कंपनी का कीबोर्ड लें, अच्छी कंपनी का माउस लें, ताकि आप लंबे समय तक इसका उपयोग सही तरीके से कर सकें, ठीक है। तो कीबोर्ड माउस भले छोटा सा डिवाइस है, लेकिन ये आपके लिए बहुत उपयोगी है और इसके माध्यम से ही आपका जो है पूरा काम होना है, इसलिए देख सुन के इसका सही चुनाव करें। इसके बाद बात करें भैया बायोमेट्रिक डिवाइस। बायोमेट्रिक डिवाइस की अगर बात करें तो या तो आप मॉर्फो है, मॉर्फो का ई थ्री वर्जन बस अब अवेलेबल होगा और यही आपका चलेगा, या इसकी जगह पे आप मिंत्रा डिवाइस ले सकते हैं। मिंत्रा मैं मैं सजेस्ट करूंगा मिंत्रा डिवाइस के लिए कि आप भैया मिंत्रा डिवाइस ले लें। मिंत्रा डिवाइस आपका सभी मैक्सिमम चीज़ों में चल जाती है, ठीक है। सिस्टम जो आप लेंगे, ध्यान रखना सिस्टम पे विंडोज़ टेन आपका होना चाहिए, सेवन नहीं चलेगा। सेवन की जगह पर अब विंडोज़ टेन जो है वो अपडेट करेंगे, ठीक है। जब भी आप सिस्टम लेते हैं तो विंडोज़ टेन उसमें होना आवश्यक है। विंडोज़ टेन पे ही आपके सारे बायोमेट्रिक है या सॉफ्टवेयर है वो प्रॉपर तरीके से काम करेंगे। अच्छा, लास्ट एक डिवाइस बची है, वो है प्रिंटर। प्रिंटर आपको लेना है। प्रिंटर आप स्टार्टिंग में ब्लैक एंड वाइट भी यूज़ कर सकते हैं, चाहें तो कलर भी ले सकते हैं। ब्लैक एंड वाइट की बात करें, एचपी का वन ज़ीरो ज़ीरो फाइव एक चलता है, वो बेस्ट प्रिंटर है। या कलर में जाते हैं तो एप्सन का एक इको टैंक आता है, इको टैंक आता है, ये भी बेस्ट प्रिंटर है, ठीक है। एप्सन आप ले सकते हो, ब्रदर आप ले सकते हो, ये दोनों कंपनी कलर प्रिंटर के लिए बेस्ट है। एचपी के भी आते हैं। एचपी का ब्लैक एंड वाइट में 1005 बेस्ट प्रिंटर है, ये आप ले सकते हैं। ठीक है, आप कौन सा लेना चाह रहे हैं या कौन सा आपके पास प्रिंटर है हमें कमेंट करके बताइएगा, क्या सर्विस है उस प्रिंटर की, ताकि और भी जो हमारे व्यूवर्स हैं उनको पता चले कि क्या रिव्यू है प्रिंटर्स के। जो आप चला रहे हैं उन प्रिंटर का रिव्यू क्या है, आप कौन सा लैपटॉप चला रहे हैं उसके बारे में जानकारी हमें कमेंट करके दें, ताकि लोगों को पता चले क्या रिव्यू है, ताकि उनको भी खरीदते समय प्रॉब्लम्स ना हो। तो आशा करता हूँ आज का वीडियो में आपको बहुत सारी जानकारी मिली होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।